हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि October मंथ में आपकी Love Life में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में October मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप October मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, October मंथ में अपनी Love Life को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि October 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली October मंथ में क्या हो, हो रहा है। तो देखिए, आपकी एनर्जीज मैं रीड करूं उससे पहले एक चीज़ मुझे इस रीडिंग में दिख रही है कि हो सकता है पीछे आपके और आपके Partner के बीच में कुछ इश्यूज मसले रह रहे थे, जहां पे या तो आप लोगों ने इतना ज़्यादा एक दूसरे से बात नहीं करी या किसी लेवल पे आपकी बातचीत कम हुई, इक्का दुक्का के लिए ये भी हो सकता है किसी लेवल पे ब्रेकअप जैसी सिचुएशन आई। मैं ये नहीं कह रही कि ब्रेकअप हुआ, बट येस यू नो एक वैसी सी सिचुएशन आई, ओवरऑल के लिए कुछ इश्यूज मसले रह रहे थे। क्योंकि देखिए आपके लिए यहाँ पे रिकन्सिलिएशन का कार्ड है और बहुत सारे चांसेस हैं Aquarius कि आप अपने Partner को बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंड कर रहे थे। वैलिडेट फीलिंग्स का कार्ड कहता है आपको लग रहा था कि हाँ आप समझ रहे हैं कि वो क्यों परेशान हो रहे हैं या क्यों उनकी ऐसी एनर्जीज हैं। आपके Partner के लिए ट्रैश का कार्ड कहता है कि आपके Partner हो सकता है बिल्कुल भी आपको वैल्यू नहीं कर रहे थे, बिल्कुल भी इस Relationship को वैल्यू नहीं कर रहे थे, बहुत एक बचकानी सी उनकी एनर्जीज थी, बहुत इमेच्योर तरीके से आपके Partner पीछे कुछ टाइम से चीज़ों को डील कर रहे थे। एक यू नो बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड सा कम्युनिकेशन या फिर एक ताना मार के बात करने वाली भी उनकी एनर्जीज पीछे रही होंगी और हो सकता है October स्टार्टिंग में भी किसी लेवल पे रह रही हैं, लेकिन पीछे ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। और आप यू नो जैसे होता है कि हाँ समझ रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि वो परेशान होंगे, कुछ इशू होगा इसलिए ऐसा कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा यू नो आप अंडरस्टैंड कर रहे थे उनको। और कहीं October स्टार्टिंग के लिए आपके लिए देखें तो यहाँ पे न्यू बिगनिंग का कार्ड कहता है कि जो भी पीछे इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में रहे, जो मुझे इस रीडिंग से समझ में आ रहा है, मैंने आपको बताया, इसके अलावा और भी रीजंस रह सकते हैं, उन सबको ख़त्म करके आप अपने Partner के साथ एक नई बिगनिंग चाह रहे हैं। और देखिए अपनी तरफ से आप बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, एक एंथुजियाज्म बहुत ज़बरदस्त रहता हुआ दिख रहा है, बहुत ज़बरदस्त एक एक्साइटमेंट इस Relationship के लिए रहती हुई दिख रही है, चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए रहती हुई दिख रही है। और फिर से मैं कहूँगी जो भी उनके अगर बिहेवियर है आपको ठीक नहीं लग रहा है, या कुछ भी इश्यूज जो उनकी तरफ से रह रहे हैं या फिर किसी लेवल पे वो रिस्पॉन्सिबल हैं, उनको आप इग्नोर कर रहे हैं और चीज़ों को बहुत ज़्यादा अंडरस्टैंड करते हुए अपने Partner के साथ एक कंपेनियनशिप चाहते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है आप अपना Love उनको बहुत ज़्यादा एक्सप्रेस कर रहे हैं, आप मैरिज चाह रहे हैं, आप कमिटमेंट चाह रहे हैं, आप लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं, आप उनका साथ हमेशा के लिए चाह रहे हैं। लेकिन देखिए एंड October के लिए यहाँ पर हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है आप थोड़ा सा पॉज ले सकते हैं, आप थोड़ा सा विड्रॉ कर सकते हैं। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए रिकंसिलिएशन का कार्ड फिर से मैं कहूँगी कहता है आप चीज़ों को नॉर्मलाइज करना चाह रहे हैं या फिर अगर कुछ भी इश्यूज मसले हैं तो आप उनको रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा लग रहा है कि भाई जल्दबाजी नहीं करनी है, इम्पल्सिव नहीं होना है, थोड़ा सा चीज़ों को अच्छे से समझना है और विजडम से चीज़ों को डील करना है। और हो सकता है कि कहीं एंड October में आप उतना अपनी फीलिंग्स इमोशंस Partner से नहीं शेयर कर रहे हैं या फिर कोई चीज़ आप Partner को नहीं बता रहे हैं, एक सीक्रेसी आप मेंटेन कर रहे हैं। एंड अब देखते हैं कि Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो जैसे कि अभी मैंने आपको बताया Partner के लिए ट्रैश का कार्ड है और यहाँ पे पेज ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड है और ये दोनों कार्ड्स कहते हैं कि कहीं पीछे वो बिल्कुल भी आपकी या इस Relationship की वैल्यू नहीं कर रहे थे। अब देखिए मैंने बहुत जोर देकर बिल्कुल भी कहा तो, लेकिन सबका Relationship डिफरेंट लेवल्स पे रहेगा। तो कुछ के लिए हो सकता है बिल्कुल भी नहीं वैल्यू कर रहे थे, कुछ के लिए हो सकता है कि भाई उतनी नहीं कर रहे थे जितनी करनी चाहिए। तो फिर से सबके लिए डिफरेंट लेवल पे ये चीज़ रहेगी, लेकिन कहीं ब्रॉडर लेवल के लिए वैल्यू इस Relationship की आपकी उतनी नहीं कर रहे थे और बहुत इमेच्योर एनर्जीज थी, एक बचकाना सा उनका एटीट्यूड, बिहेवियर, जहाँ पे बहुत ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे थे। इनफैक्ट देखिए ब्लंट स्ट्रेट फॉरवर्ड होना अच्छी बात होती है, लेकिन जैसे बोलते हैं ना सरकास्टिकली बात करना और इतने अच्छे से बात नहीं करना, छोटी-छोटी सी बातों पे डिफेंसिव हो जाना, और जब कोई कुछ कहता है ना जो चुभती है बात, तो उनकी बातें ऐसी थी जो किसी लेवल पे चुभ रही थी, लेकिन आप सब चीज़ को इग्नोर करते रहे या कर रहे थे। और कहीं मिड October के लिए उनके लिए true love and seven of wands के कार्ड्स कहते हैं कि किसी लेवल पे उनको एहसास हो रहा है कि भाई आप ही उनके ट्रू Love हैं या फिर आप उनको ट्रूली Love करते हैं। तो इस चीज़ की एक रियलाइजेशन उनको मिड October में हो सकती है। और कहीं देखिए जैसे ही ये रियलाइजेशन होगी वो अपनी तरफ से काफ़ी एफर्ट लेंगे। कुछ भी इश्यूज मसले किसी भी लेवल पे आ रहे हैं तो उनको बहुत बोल्डली करेजियसली फेस करते हुए दिख रहे हैं, उनसे फाइट बैक करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आउट ऑफ द वे भी आपके लिए इस Relationship के लिए जाएंगे। तो कहीं हम इस हिसाब से देखें तो उनकी एनर्जीज में October मंथ में या मिड अक्टूबर के बाद से चेंजेस आ रहे हैं जहाँ पे वो भी आपके साथ Relationship चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए नेक्स्ट कार्ड्स यहाँ पर हैं king of cups and marriage. तो बहुत क्लियरली ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं वो भी आपके साथ मैरिज चाह रहे हैं, इस Relationship को आगे लेकर जाना चाह रहे हैं, कहीं हमेशा के लिए आपका साथ चाह रहे हैं, एक कमिटेड Relationship चाह रहे हैं और इसी के लिए या जो भी इश्यूज मसले हैं उनके लिए बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं, एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं। तो आप दोनों की एनर्जीज मैच करें। आप हो सकता है मिड अक्टूबर तक या अक्टूबर स्टार्टिंग में ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं और कहीं एंड अक्टूबर या you know थोड़ा थोड़ा हो सकता है मिड अक्टूबर के बाद से ही बैक सीट लेना शुरू कर रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं और आपके Partner का थोड़ा सा रिवर्स रहेगा। वो स्टार्टिंग अक्टूबर में हो सकता है उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, लेकिन उसके बाद से आ, हो सकता है कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक में इतने ना लें एक्शन। देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो बहुत स्पेसिफिकली टाइम मैं नहीं आपको बताना चाहती हूँ, सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा, बट ओवरऑल के लिए अक्टूबर मंथ में कहीं you know आपके Love की वो वैल्यू करते हुए दिख रहे हैं, उनको एहसास हो रहा है आप उनके लिए कितना इंपॉर्टेंट हैं, आप उनको कितना Love करते हैं और इसी अंडरस्टैंडिंग के साथ कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, इस Relationship में एफर्ट्स करते हुए दिख रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, अपना Love हो सकता है आपको एक्सप्रेस करें, अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करें। और अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो हालांकि देखिए आप दोनों की एनर्जीज काफ़ी अच्छी हैं, यानी कि आप भी आ, कहीं उनके साथ हमेशा का साथ चाह रहे हैं, वो भी चाह रहे हैं, तो आप लोगों की एनर्जीज एक तरीके से अलाइन रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन इसके बावजूद भी अक्टूबर मंथ में उस तरीके से एनर्जीज नहीं रहते हुए दिख रही हैं। मैं ये नहीं कहूँगी कि अक्टूबर मंथ आपका ख़राब जा रहा है, बट ये जिस तरीके से आप दोनों ही एक दूसरे का साथ चाह रहे हैं, किसी न किसी लेवल पे आप दोनों ही मैरिज चाह रहे हैं और अगर आप लोग ऑलरेडी Married हैं तो मैरिज को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, मतलब एक दूसरे से अलग नहीं कर होना चाह रहे हैं, मैरिज पे वर्क करना चाह रहे हैं एक दूसरे के लिए। आप दोनों के मन में फीलिंग्स हैं, लेकिन अक्टूबर स्टार्टिंग के लिए और ये कुछ टाइम से भी रह सकता है। सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत सारी चीज़ें या तो आप लोगों की लाइफ में चल रही थी और इतना ज़्यादा आपकी एनर्जी स्कैटर्ड थी इन सभी चीज़ों में कि Relationship पे नहीं फोकस कर पा रहे थे। और लोनलीनेस का कार्ड कहता है कि Relationship में उतना you know चीज़ें एक्टिव नहीं थी, या फिर मैं कहूँगी इतना आप लोग नहीं इंटरेक्ट कर पर कर पा रहे थे, तो एक अकेलापन था। अब देखिए फिर से कुछ के लिए हो सकता है अगेन आपके एक्सटर्नल फ्रंट में बहुत सारी चीज़ें थी, एनर्जीज बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड थी, या फिर आपके माइंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही थी और कहीं एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे थे, Relationship पे फोकस नहीं कर पा रहे थे और कहीं मिड अक्टूबर के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि इन्हीं सब चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं। कहीं थोड़ा एफर्ट लग रहा है बट बहुत ही ब्यूटीफुली, बहुत ही अच्छे से फन मज़ा मस्ती में मैनेज कर रहे हैं, यानी कि Relationship और बाकी सारी चीज़ों को बैलेंस कर पा रहे हैं। थोड़ा सा फिर से कहूँगी कि चैलेंजिंग रह रहा है बट कर पा रहे हैं और दोनों चीज़ों को साथ में लेकर चल रहे हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए एंग्शियस माइंड का कार्ड कहता है थोड़ा सा एक रेस्टलेसनेस रह सकती है, एंग्जाइटी रह सकती है। अब देखिए ये रेस्टलेसनेस एंग्जाइटी हो जाती है, मतलब मुझे लगता है आजकल बड़ा नॉर्मल सा ही हो गया है, लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया है कि ये वे ऑफ लाइफ है, हालांकि this is not normal, but मैं इसलिए बोल रही हूँ कि इस चीज़ को सुन के आप परेशान ना हो। दूसरी बात, एंग्शियस माइंड के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। अब अगर हम देखें तो काफ़ी टाइम से आपके Partner हो सकता है कि इतना ज़्यादा नहीं वैल्यू कर रहे थे, जैसे मैंने आपको बताया उनका कम्युनिकेशन कहीं ठीक नहीं था। तो क्या होता है कि जब वो ठीक भी हो जाते हैं, यानी कि उनका नेचर, उनका बिहेवियर भी बदल जाता है, तो हम पास्ट में जो चीज़ें होती हैं ना उनको माइंड से कहीं किसी लेवल पे चाह कर भी नहीं निकाल पाते हैं। वो चीज़ें हमें बॉदर करती हैं, हमारे मन में एक फियर आ जाता है कहीं आगे फिर से वो उनका नेचर बदल गया तो, या कुछ इशू मसला हो गया तो। यहाँ पे मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जांपल्स दे रही हूँ कि किस तरीके से चीज़ें रह सकती हैं। तो कहीं you know कुछ इस तरीके की ये भी एक रीज़न सॉरी रह सकता है एंग्शियस माइंड का, या फिर जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और आप सबको बैलेंस कर रहे हैं। तो कभी-कभी क्या होता है जब हम बैलेंस कर रहे होते हैं ना तो हम सरफेस लेवल के लिए कर तो पाते हैं, लेकिन मेंटली बहुत सारी हमारी एनर्जी उसमें लग जाती है और एक you know anxiousness हो जाती है। एंड अक्टूबर के लिए यहाँ पे नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि मूवमेंट चाह रहे हैं, चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, या फिर आप दोनों में से कोई एक बहुत तेज़ी से कुछ चेंजेस चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं और कहीं आगे भी बढ़ना चाह रहे हैं। और ये भी हो सकता है कि आप दोनों में से कोई एक ट्रैवल करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, और कहीं पिकी का कार्ड कहता है कि शायद बहुत ज़्यादा ही सिलेक्टिव हो रहे हैं चीज़ों को लेकर। अब देखिए इस इसका मतलब सब Aquarius और उनके Partner के लिए, इस Relationship के लिए डिफ़र करेगा। आपकी रीडिंग है या फिर आपकी you know situation है, आप बेहतर इस चीज़ को समझ पाएंगे। पिकी का मतलब होता है कि हम बड़े चूजी हो रहे हैं, हमें लग रहा है कि नहीं जब तक आप ये बात नहीं मानोगे ना तब तक हम नहीं you know commitment देंगे। I am just giving you an example. या फिर अगर आप लोग ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो जगह को लेकर पिकी हो रहे हैं, या मूवमेंट से रिलेटेड कोई भी चीज़ हो सकती है। थोड़ा सा ना ओवर सिलेक्टिव, ओवर चूजी हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा ही एक नखरे वाली भी एनर्जीज कह सकते हैं कि जल्दी जल्दी कोई चीज़ पसंद नहीं आ रही, जल्दी जल्दी कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, जल्दी जल्दी दूसरे की बात पे एग्री नहीं कर रहे हैं, जल्दी जल्दी कन्विंस नहीं हो रहे हैं, तो इस तरीके की एनर्जीज डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे रह सकती हैं। तो देखिए, फिर से अगर मैं कंबाइन करूं आप दोनों की एनर्जीज और अक्टूबर मंथ, तो आप दोनों की एनर्जीज अलाइन है, जो आप चाह रहे हैं वही आपके Partner भी चाह रहे हैं, बट कहीं उस तरीके से अक्टूबर मंथ में वो एनर्जीज नहीं मैनिफेस्ट हो रही हैं। But I am sure you know आगे चल के ज़रूर होंगी, क्योंकि एट टाइम्स थोड़ा सा टाइम लग जाता है चीज़ों को सेटल होने में, स्पेशली पीछे अगर इश्यूज मसले रहे हों तो फिर हम थोड़े कॉशियस भी हो जाते हैं, कॉन्शियस भी हो जाते हैं। और अक्टूबर मंथ में भी कुछ गलत, कुछ ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है, न्यूट्रल ठीक ठाक सी चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। ओवरऑल के लिए बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, उनको मैनेज करने पे ज़्यादा फोकस है और Relationship हो सकता है कि इतना you know prioritise नहीं कर पा रहे हैं या फोकस नहीं हो पा रहा है, इसके बावजूद कि दोनों ही एक दूसरे के लिए प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए अक्टूबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।